युगो युगो से जल रहा है में, ग्रहे नक्षत्रों का सम है खेव, म्रमाण में ग्रहे रोज बदलते हैं अपनी चाल, आईए जाते हैं आज कौन सी राशी हो की माला माला जै शनी देर, प्रियभक्त कड़ों, मैं स्वामी राज रशी, शनी पीठ मंदित, इस्ट पटेल नगर, नई दिल्ली से आज आपके समख्ष तस्तुत, दस वर्ष की आयू से ही मैं अपने पूज में पिता श्री, गुरु रजीश रशी ची के निरदेशन में, आस्टोलोज नियुम्रोलोजी एवं दन गंतों का अधर्यन कर रहा हूं, तो क्या कहते हैं आपके सतारे, कैसा रहेगा आज आपका लेन, क्या करें, क्या ना करें, किन चीजों से सावधान रहना है, यह सब जानने के लिए आखिर तक देखते रहिए, आज कर आशी करें, जिन भी भक्क हमारी इस वीडियो को लाइक करेंगे, उसको शेयर करेंगे, कमेंट करेंगे, आज 10 दसम्मर, 2000 दिन, मंगलवार, माक्षीश मास परस भी बख्षल गाजे, और आज 13 दशी पिती, सुर्मा, 10 दशी चावारे स्रेंट तक रहीगी, और उसकी पश्चात चतो दशी पिती लग हरेंगे, आज अब जीतं मूर दुबे 11 B.3 बार मिनट से लिएकर 12 B.4 बार मिनट तो लेगा, इस दौरा कीसी भी शुपकारे की शिवाशन करने करने से, आप कोज में समुह को आज लिएकर 40 B.4 की शुपकारे करने से आप सभी नोग पर molaw hints करेंगे आईए अब जानते हैं कि मेश यानि कि एरीज राशी वाले जातकों का आज का दिन कैसा वीतेगा आज आप अपने शत्रू उपर भारी पड़ेंगे और आज आपके शत्रू आपके सामने टिक भी नहीं पाएंगे और उनकी कोई भी यूजना आज आप विफल कर देंगे यदि आज आपकी कोट कचैरी के किसी भी मामले में कोई सुनवाई है तो आज कोट में आपका पक्ष भारी रहेगा और आज निश्चित तौर पर जो फैसला है वो आपके पक्ष महीं आएगा यदि आपका धन कहीं पर व्याटका हुआ था कोई व्यक्ति आपसे उधार लेकर गया हुआ है या किसी भी प्रकार से आपका धन किसी और व्यक्ति के पास है तो आज वो व्यक्ति आपका धन आपको लोटा देगा, आपका रुका हुआ सारा धन आज आपको प्राप्त होगा आज ग्रह भल आपके साथ हैं, आप यदि प्रयास करते हैं, तो निश्चत तौर पर सफलता आज आपके कदम चूमेगे आज लिये हुए financial decisions आपको long run में फायदा देंगे, व्यक्ति शेत्र में भी आज आपके द्वारा लिये के decisions से आपके व्यापार की प्रगति होना तैब, आज आपका संपर्क कई नई लोगों से होगा, आपके communication के links बढ़ेंगे आज बुद्धी से related जो कारे हैं, जो दिमागी जिनकारेों को हम कहते हैं, उनमें आपका रुची बढ़ेगे आज भागया आपका भरपूर साथ दे रहा है, आज का आपका राशी फल देखते हुए, मैं आपको चार स्टार देता हूँ आईए अब जानते हैं कि आज का दिन प्रिशब यानि कि टौरा स्वाशी वाले चातकों के लिए कैसा रहने वाला हैं आज का दिन आपके लिए काफी मंगल मैं प्रतीत हो रहा हैं, जिन लोगों की शादी की उम्र हो गई है, आज उनको शादी की कई नहीं प्रस्ताव आएंगे और आज उनकी शादी की बात एक पॉजिटिव डिरेक्शन में मूव करेगी आज अपने परिवारिक सदस्यों और अपने प्रिये दोस्तों के साथ आपको भार जाकर भोजन करने का अफसर प्राप्त हो सकता है और अगर आपको अफसर प्राप्त नहीं हो रहा है, तो स्वयम उस अफसर को क्रियेट करें और आज अपने परिवार के सदस्यों और अपने दोस्तों के साथ बाहर जाकर भोजन करें इनसे आपके संबन बहतर होंगे आज आपको किसी दूसरे शहर में कोई काम पढ़ सकता है किसी बिसनस मीटिंग के लिए जाना पढ़ सकता है आज आपका स्वास्ते भी अच्छा रहने के संगेट दिखाई दे रहे हैं आज आपको धनलाब होने की संभावना भी दिखाई दे रही है विदेश में रह रहा कोई आपका रिष्टेदार आज आपको संपर कर सकता है और आपको कोई शुख सूचना दे सकता है आज थोड़ा साथ गाड़ी चलाते हुए ध्यान रखें आज आपके साथ दुरवटना होने की संबावनाय दिखाई दे रही है आज का आपका राशी फल देखते हुए मैं आपको 4 स्टार देता आएए आप जानते हैं कि मिथुन यानि कि जेमिनाय राशी वाले जातकों का आज का दिन कैसा बीदेगा आज अपनी वाणी पर अपनी जुबान पर संयम रखना आपके लिए अत्यन्त आवशक है आज आपकी वाणी आपको विजय भी दिला सकती है और आज आपकी निंदा भी गरवा सकती है बस फर्क इतना ही है कि आप उस पर कितना कंट्रोल लगते हैं और उसका किस प्रकार प्रयोग करते हैं आज नए लोगों से मिलते वक्त अत्यनत साफधानी बढ़ते आज आके जुबान फिसलने से उन पर एक खराब फर्स्ट इंप्रेशन पढ़ने की संभावना दिखाई दे रही है यदि आप अपने घर के लिए कुछ खरींदारी करने वाले थे तो अभी के लिए इस योजना को टाल दे अभी इसके लिए समय शुब नहीं है और विशेश तोर पर कोई इलेक्ट्रोनेक समान अभी खरीदने से परेश करें आपकी घर में शांती और आनंग का वातावरंट बना रहेगा जिससे आपका मन आज प्रसन रहेगा परन्तु स्वास्त थोड़ा ओपर नीचे हो सकता है आज व्रसा एक लोगों को हल्का फुल्का आर्थिक नुक्सान भी होने की संभावना दिखाई दे रही हैं आज ओफिस में संगर्ष ये किसी से कर्मी के साथ मन मुटाव होने के अफसर उत्पन हो सकते हैं इसलिए आज सांधानी बरतना अत्यनतावशक है आज आज आपको प्रातर काल उठकर काले कुट्टे को रोटी खिलानी चाहिए ये आपके लिए अत्यनते शोग होगा मित्धुनराशी वालों अगर आपके पास अपनी कार नहीं है और आप अपनी कार खरीबने का सपना जल से जल साकार करना चाहते हैं तो आपको अपने हाथ में एक मंत्र सित प्रांट पतिश्टित पढ़ने की अंगूठी अवश्य ही धारण करनी चाहिए यदि आप स्वयम गुरु रजणी शिशी द्वारा अभिमंत्र अंगूठियों को प्राप्त करना चाहते हैं तो आप अभी ही स्क्रीन पर दियोए नमबरों पर हमें संपर कर सकते हैं किसी भी रजणों की अंगूठी को खरीदने से पूर्व आपको अपनी कुंटली का अध्यर किसी योग के ऐस्टोलाजर द्वारा अवश्य ही करवा लेना चाहिए और यदि आप हम से जोतिश परामर्श लेना चाहते हैं तो आप हमें संपर कर सकते हैं आज का आपका राशी फल देखते हुए मैं आपको दो स्टार देता हूँ आईए अब जानते हैं कि कर्ग यानि कि कैंसर राशी वाले चाहते को का आज का दिन कैसा बीतेगा भागें आज आपके पक्ष में दिखाई दे रहा हैं बस जरूरत है कि आप अपने कर्म करते जाएं शुप परणा अपने आपके दर्वाजे पर दस्तक देंगे और सफलता आपके कदम चुमेगी यदि आज आप किसी भी कॉम्पेटिशन में भाग लेने वाले हैं तो आज उसमें विजय मिलने की संभाबना अधिक हैं आज जो आपके रिलेशन्शिप्स हैं चाए वो किसी भी व्यक्ति के साथ हो उनमें आप पर एमोशन्स हावी रहेंगे अब इन emotion से आप इनको positive direction में लेके जाते हैं समाजिक व आर्थिक रूप से आप समवान प्राप्त करेंगे और आज आप ऐसे कारे करेंगे जिससे समाज में आपका नाम और फैले गा आज आपको विदेश जाने का अफसर भी प्राप्त हो सकता है आज धार्मे की आतरा पर जाना आपके लिए शुब होगा आज आपको प्रातर का उठकर शिवलिंग पर ज़ड़ाना चाहिए ये आपके लिए अत्यन्त शुब कारी रहेगा आज का आपका राशी फल देखते हुए मैं आपको तीन स्टार देता हूँ आईए अब जानते हैं कि आज का दिन सिंग यानि की लिए राशी वाले जातकों के लिए कैसा रहने वाला है आज का दिन आपके सेल्फ कॉन्फिडेंस की दृष्टी से बहुत इंपॉटन्ट है आज जो भी कारे आप करेंगे उसमें आपका कॉन्फिडेंस छलकेगा बस ध्यान रखें कि overconfidence और self-confidence की जो line होती है वो बहुत पतली है ऐसा नहों कि self-confidence के चकर में आप overconfident हो जाए आज सभी कारवें आपकी इच्छा के अनुसार होते देख आप बहुत ही खुश होंगे आज आपकी पारिवारिक सदश्यों और अपने दोस्तों के साथ आपको समय बिताने का अफसर टाथ हो सकता है और इसके लिए जो सबसे अच्छा तरीका है वो meditation का है प्रातर काल उठें और कुछ देर मेडिटेशन करें इससे आपके शरीर में पॉजिटिव एनर्ची का पॉजिटिव थौट्स का संचार होगा और सभी नेगेटिव विचार, सभी नकरात्म पूर्चा आपके शरीर से दूर हो जाएगी आज आपको गाये को हर अचारा फिलाना चाहिए इससे आपके व्यापार में आपको फाइदा होगा आज का आपका राशी फल देखते हुए मैं आपको तीन स्टार्प देता हूँ आईए आप जानते हैं कि कन्या यानि कि वर्वो राशी वाले जातकों का आज का दिन कैसा वीतेगा जो आज ग्रेन नक्षत्रों का योग बना हुए हैं उसके अनुसार आज आपको काफी फाइदा होता हुआ नजर आ रहा है आज आपका मन चाहा काम बनेगा जिससे आज आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस भी बहुत बढ़ेगा यदि आज आज आपको किसी यातरा पर जाना था तो वे यातरा भी आज सफल रहेगी आपकी बिजनस मीटिंग्स आज अत्यनतर सफस्वल रहेगी और आप अपनी कंपनी के लिए एक अच्छा खासा कॉन्ट्राइक लेपाने में सफल होंगे सामाजिक और सारजनिक शेत्र में भी आज आज आपका नाम और मान पजिश्टा दूर दूर तक फैलेगी जो भी महिलाएं आपके जीवन में आपसे जुड़ी हुई हैं चाहें वे आपकी माताजी हो आपकी बेहन हो या आपकी जीवन साती हो या आपकी कोई फ्रेंड हो उनसे आज आपको मदद प्राप्त होगी आज आपका दाम पत्य जीवन भी सुप में रहेगा आज आपका मन अप लेविए नए कपड़े खरीदने का भी करेगा इस समय पार्टनर्शिप करना आपके लिए अत्रन्त सक्सेस्फुल रहेगा और इससे आपके बिजनस में नए आइडियाज भी आएंगे और इन्वेस्ट्मेंट भी बड़ेगा आज आपको कौारी करन्याओं को अपने घर पर आमंतित करके भोजन कराकर उनसे आशिवाद लेना चाहिए करन्यार आशिवालों अगर आप अपने आपको अनलकी महसूस करते हैं आपका भागित आपको बार-बार दोका दे जाता है तो आपको अपने हाथ में एक मंत्र सिद्ध, प्राण पतिष्चित, हीरे की अंगूठी या उसका सब्सिट्यूट अवश्य ही धारण करना चाहिए यदि आप स्वयन गुरु रज़ी शिशी जी द्वारा अभी मंत्र अंगूठियों को प्राफ्ट करना चाहते हैं तो आप अभी ही स्क्रीम पर दिवे नंबरों पर हमें संपर कर सकते हैं किसी भी रज़नों की अंगूठी को खरीदने से पूर आपको अपनी कुंडली का अध्यर किसी योग के ऐस्ट्रोजर ग्वारा अवश्य ही करवा लिना चाहिए और यदि आप हम से जोतिश परामर्श लेना चाहते हैं तो आप हमें संपर कर सकते हैं आज का आपका राशी फल देखते हुए मैं आपको पूरे पांच स्टार देता हूँ इस चर्चा को आगे बढ़ाने से पूर मैं आपसे कहना चाहूँगा कि यदि आपका या आपके बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है एक्जान में अच्छे नंबर नहीं आ पा रहे है या नौकरी मिलने में समस्या हो रही है या नौकरी तो मिल गई है पर प्रमोशन नहीं हो पा रहा है इंकम से ज़ादा खर्चा हो जाता है ट्रांसफर हो रहे हैं शादी नहीं हो पा रही है या आपका अपना घर नहीं बन पा रहा है आपका जो व्यापार है उसमें ब्रिद्धी नहीं आप आ रहे है आपके पर धंगी कमी बनी लेती है या आपका स्वास अच्छा नहीं रहता, आप हर समय बेमार लेते हैं, या आपके बच्चे बेमार लेते हैं, या अन्य ऐसी किसी भी समश्या से आप पीड़ेते हैं. तो आप स्क्रीन पर आ रहे हैं नंबरों पर हमारी वेबसाइट पर जाकर या इमेल के माध्यम से या वाटसाप वीडियो पॉल के द्वारा गुरू रजली शिशी जी से या गुरू मारुक्मनी जी से या आप मुझसे संपर्ग कर सकते हैं जिसके लिए आप कोई छूटी सी पीस ज़रूर देनी होगी जिसका प्रयोग शनी पीठ मंजे के विवस्ता चलाने के लिए हमारे द्वारा गरीब लड़क्यों के लिए फ्री कंप्यूटर इंस्टिूट चलाने के लिए कर्म के काम जैसे की यग्यो मायग्यों के आयोजन के लिए प्रशाद एव लंगर के वित्रंग के लिए किया जाता है आपके द्वारा दी गई इसी पीस में से हम अगले दे प्रमो क्रूप से आपके नाम से आपके लिए पूजा हवश्य करते हैं आईए अब जानते हैं तुला यानिके लिबरा राशी का आज का राशी पर आज आपके कुछ महतुत कूर कारें बनते नजर आ रहे हैं और कहीं न कहीं से आज आपको शुब समाचार की प्राप्ति होगी जिससे आपका मन प्रसंद उठेगा आज अपने बिजनस में आपको किसी का साथ मर सकता है और विशेश तोर पर यदि आप उने परिवार के किसी सदस्य की साहता लेते हैं तो आज आपके वियापार भी प्रगति होना भी तह है आज आपका शत्रूपक्स कमजोर ही रहने वाला है और आज वो आपको नुखसान पहुचाने में असमर्थी सिद्वों है आज आज आपकी दिंचब्या आपके अनुकूल रहेगी आपको किसी भी प्रगार की बादाएं आज नहीं रोक मैंगे आज आप अपने मित्रों के साथ गहन चर्चा में भाग लेंगे और आज सबी आपके तर्क और वितर्क करने की जो कला है उससे प्रभावित होंगे जिससे आपके फ्रेंट सर्कल में आपका दुद्वा आज बढ़ेगा आज अपने बच्चों की दरफ से भी आपको कोई शुख समाचार प्राप्थ हो सकता है आज का आपका राशी फल देखते हुए मैं आपको चार स्टार देता हूँ आईए अब जानते हैं बिश्चिक यानि कि स्कॉर्पियो राशी का आज का राशी का आज आप अपने मित्रों के साथ ऐसी एक्टिवीडियस में भाग लेंगे जिन से आपके जो पूरी हफ्ते की ठकाने वो आज मिट जाएगी आप बिल्कुल तरो ताजा और रिफ्रेश्ट फील करेंगे आज आप ऐसे काम करेंगे जिस समाज कुछ पॉजिटिव बदलावा पाए और इसी वज़ा से आज आपकी मान पर्जिटा में भी इजाफा होगा सब लोग आपको आदर के भाउ से देखिए व्यापारियों को विशेश तोर पर होल सेल का कारोबार करने वाले जिक्तियों को आज अच्छा खासा मुनाफा होने के असाथ बने हुए आज आपके परिवार के बज़ुद आपके साथ अपने एक्सपिरेंस को शेर करेंगे और यदि आप उनसे सीख लेकर अपने जिन्दगी में अमल करते हैं तो निश्यत्तोर पर आपका जो भविश्य है वो अत्यंत उजवल रहने वाला है और आपको कभी भी अपने जीवन में परिशानियों का सामना नहीं करना पड़ेगा इससे अच्छी आज आपके लिए कोई भी बात नहीं होने वाली है इसलिए मेरी आपको सला है कि आज कुछ समय निकाल कर अपने परिवार के बड़े बुजर्गों के साथ बैठे और यदि आप कोई परिशानी को फेस कर रहे हैं तो उनके साथ डिसकस करके उनसे सला लो आज आप कहीं भूमने जाने का प्लान भी बना सकते हैं उसमें आपके मित्र या परिवार के सबस्ते इर्गॉल्ब हो सकते हैं आज का आपका राशी पदेखते हुए मैं आपको तीन स्टार्ट देखना हूँ आईए अब जानते हैं धनू यानि कि साजी तेरे साशी का आज का राशी पदेखते हैं आज आपका स्वास्ते गरबर नजर आ रहा है और आज आपको विश्तर पर ही अपना समय रतीत करना पड़ सकता है आज आपकी खर्चों में भी बड़ोतरी होती हो नजर आ रही है कुछ ऐसे अनावच्षक खर्चे आ जाएंगे जिनको आप टाल नहीं पाएंगे आज आपको अपनी जो भी कारें उन में संतोज जना सफलता प्राप नहीं होगी यदि आपके वो कारें बड़ते हैं तो भी आपके मन को जो साटिस्फाक्शन होता है वो नहीं मिल पाएगा जिस कारण आप मांचेक रूप से आज परेशान दे सकते हैं आज अपने कारे करते वक्त भी आपको किसी भी प्रकार की हड़ बड़ाहड और जल्द बाजी से बचना चाहिए अन्य था आप अपने की ये कराय पर पानी फेर सकते हैं आज आप अपने उच अधिकारियों को प्रसंद करने के लिए कुछ ऐसे कारे करेंगे जिनसे आप सदैफ उनकी नजर में हमेशा के लिए आज हैं आज आपके परिवार में आनंद का वातावरन हैने वाला है यदि आपके पेताजी की तवियत पिछले कुछ दिनों से खराब चब रही थी तो आज उसमें सुधार होगा जिससे आपकी मान से किंता हैं कम धनु राशी वालों अगर आपके पास अपनी कार नहीं है और आप अपने सबनों की कार जल से जल खरीना चाहते हैं तो आपको अपने हाथ में एक मंत्र सित, प्रांट प्रतिष्टित, पुखराज की अंगूटी अवश्य ही धारण करनी चाहिए यदि आप स्वयन गुरु रजी शिशी जी द्वारा अभी मंत्र अंगूटियों को प्राप्ट करना चाहते हैं तो आप अभी ही स्क्रीन पर दिवे नंबरों पर हमें संपर कर सकते हैं किसी भी रजनों की अंगूटी को खरीदने से पूर्फ आपको अपनी कुंटली का अध्यान किसी योग के ऐस्टोलॉजर द्वारा अवश्य ही करवा लेना चाहिए और यदि आप हमसे जोतिश परामर्श लेना चाहते हैं तो आप हमें संपर कर सकते हैं आज का आपका राशी को देखते हुए मैं आपको दोस्त का दिपा आएए अब जानते हैं वो चमतकारी उपाए जिसे करने से यदि रोगी का जो रोग है जो बेमारी है वो समझ नहीं आ पा रही है और उसका इलाज नहीं होगा रहा है तो ये उपाए करने से निश्चित तोर पर उनको स्वास्तलाब महसूस होगा आपको आज मिट्टी का एक सकोरा लेकर उसमें थोड़ा सा हल्वा रखना चाहिए और उसमें थोड़ा सा कोईला उपर से डाल गए कोईले के उपर कच्चे चावगी और फिर इस सकोरे को पीडित व्यक्ति के उपर जो की बिमार है उसके उपर से साथ बार गुमाएं और इसमें बरगद और पीपल की छोटी टेहनिया रखनें और एक अंड़ा फिर इस सकोरे को उठा कर किसी चुराय पर रखनें और अंड़े को उठा कर किसी सकोरे पर मार कर फोड़ें ऐसा करने से आपका जो भूगी व्यक्ति है वो जल ही स्वस्थ हो जाएगा आएए अब जानते हैं मकर ये किस कैप्रिकॉन राशी का आज का राशी फर्द आज ग्रह कलेश की संभावना बनी होई है और आज सुबह उठने के साथ ही या तो आपका अपने जीवन साती के साथ ये अपने परिवार के किसी और सदस्य के साथ बाद भुगाद हो सकता है जिससे आज आपका पूरा दिल मूर और रह सकता है ऐसे में मेरी आपको सला है कि सैयम से काम दे कोई बाद विबाद हो भी जाए तो उसको सुझाने का प्रयास करें और अपने मन में लेकर ना मेट जाएं इससे सदैफ विष्टों में करवाहट आती हैं यदि आप बाद विबाद को उसी समय संभालने की कोशिश करेंगे सोज़ानी की कोशिश करेंगी तो उसके जो लॉंग टव एफेक्ट्स हैं आप उनको टाल सकते हैं आज आपके जू भी शत्रू हैं वो आपको हानी पहुचाने का प्रयास कर सकते हैं इसलिए साथान रहें आज अपने खान पान पर भी विशेश ध्यान रखें हाईजीन का स्पेशिली आप उस पर नजर बना के रखें आन्मेथा आपका पेट खराब हो सकता है इसी सिलसले में मेरी आपको सला है कि आज आप बहार भूजन करने से बचें घरकारी साक्रिक भूजन ग्रहेंट करने आज नेगेटिव थॉट्स यानि की नकरात्वा विचार आप पर हावी हो सकते हैं जिस कारण आप अपने कारण में तोची नहीं लेवाईए आज आपकी आखों में भी आपको थोड़ी तकलीफ महसूस हो सकती है इसलिए मेरी आपको सला है कि आप अपने आखों का नंबर अवश्य चेक कराएं और साथ ही साथ जो आपका स्क्रीन टाइम है जो समय आप हर समय मुबाईल को देखते रहते हैं उसको कम करने का प्यास करें इसी से आपकी आखों में आरे जो समझता है वो धीरे धीरे करके हल देखते हुए आज का आपका राशिफ़ देखते हुए मैं आपको एक स्टार देखते हुए आईए अब जानते हैं टोम यानि कि आक्वेरियस राशी वाले चातकों का आज का राशिफ़ आज आपके उपर काम का वर्कलोड बहुत जादा रहने बाला है क्योंकि आपके पेंडिंग कारेयों की जो डेड्लाइन वो जल्गी समीब पहुँच रही है और उन्हें खत्म करने की टेंशन की वज़़े से आज आपका पूरा दिन अपने कारेयों को रिम्टाने में लग सकता है परतु दिन के अंत में जब वो कारेय समक्त हो जाएंगे तो आप एकडम टेंशन मुक्त हो जाएंगे और आनंदित महसूस करेंगे अपना जो समय हैं उससे आप इंजॉय करना है आज आपके तीर थ्यात्र पर जाने की योग भी बन रहे हैं और यदि आप इस दिशा में आज प्लानिक करना चाहते हैं तो उसके लिए दिन शुब है आज अपने घर में धार्मिक आयोजन कराने पर आपके कुछ धन अवश्य व्याय हो सकता है परन्तु उससे भगवान की कृपा आपको अवर्शे हित्राथ होगी आज आपको अपने परीजनों के साथ कहीं घूमने जाने का भी प्लान बनाना चाहिए इससे आपके परिवार के सदस्य हैं उनके आपसी संबद मजबूत होगे आज आपको कोई व्यक्ति आपका मन चाहा उपहार दे सकता है जिरसे आप प्रसम होटे आज का आपका राशी फ़ल देखते हुए मैं आपको तीन स्टार देता हूँ आईए अब जानते हैं मीन यानि की पाईसे जाशी वाले चाहते को का आज कदे कैसा रुटेगा आज यदि आप बिजनस ट्रिप पर जा रहे हैं तो उससे अवश्य ही आपको लाप रापती होगे और आपके जीवन में करियर ग्रोथ पाने के नए जो द्वार हैं वो खुल जाएंगे नए ओपॉर्चुनिटीज आज आपके सामने आ सकती हैं जिनको आपको अपने हाथ से नहीं निकलने देना चाहिए आज सतर्पता के साथ प्रयासों से आपको मिश्चेत तौर कर सफलता की प्राक्ति होगे आज यदि आप अपने परिवार की सदस्यों से सयोग की अभिक्षा रखेंगे तो वो भी आपको आपके कारियों में सयोग देकर कृतार्थ करेंगे आज आप अपने घर में किसी समारों का आयूजन कर सकते हैं जिसमें आप अपने मित्रों को आमंतृत करेंगे और आप सभी साथ में रहकर बहुत अच्छा समय व्यतित करेंगे आज आपका आत्मिबल भी आपके सफलता को देखकर बढ़ेंगे स्टूडेंट्स के लिए भी आज का दिन शुब है आज वो अपने टार्गेट्स को बड़ी अराम से अचीव कर लेंगे और यदि उनका कूचिंग सेंटर में कोई एक्जान है तो उसकी लिए आज उन्हें चिंता करनी के आवशकता नहीं है आज वो बहुत ही अच्छा अप आपका भाक्य आपका साथ भी देता है और आप अपने आपको अनलकी महसूस करते हैं तो अपने भाक्य को बलप्रदार करने के लिए आपको एक मंत्र सिद्ध, प्रान पतिष्ट, मूंगे की अगूठी अवश्य ही धारण करनी चाए यदि आप स्वयम गुरु रजनी शि प्रीदने से पूर्व आपको अपनी कुंडली का अध्यर किसी योग के अस्ट्रोलाजर द्वारा अवश्य ही करवा लेना चाहिए और यदि आप हम से जोतिष परामर्ष लेना चाहते हैं तो आप हमें संपर कर सकते हैं आपका राशी साथ देखते हुए आपको चार स्टार देता हमारे वीदों पुरानों धर्म ग्रंथों और योतिष शास्त्रों पर आधारित उपायों को और अधिक जानने के लिए हमारे द्वारा बनाई गहीं और वीडियोस को यहां पर क्लिक करके आप देख देरें कर दो देखते हैं